हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यूलैक Electronics. और दोस्तों, यहाँ पे जो आप ऑडियो Pannel देख रहे हैं, इसमें एक इको का ऑप्शन आता है और एक रिकॉर्ड का। तो मेरे चैनल पे रिकॉर्ड के ऊपर वीडियो बना हुआ है कि उस रिकॉर्ड का ऑप्शन जो है किस प्रकार से यूज कर सकते हैं। आजकल जो ऑडियो Pannel आते हैं उसमें Mic का ऑप्शन जरूर रहता है, यहाँ पे जीएनडी और Mic. तो ये Mic का ऑप्शन जो है आजकल सभी Pannel में देखने को आपको मिल जाएगा। तो ये जो Mic है दोस्तों वो किस काम में आता है, तो मेरे चैनल पे जो एक वीडियो था जो इस Mic से आप जो है रिकॉर्ड कर सकते हो। तो यहाँ पे रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन आता है और एक इको का भी ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे मैं आपको पहले इसमें सप्लाई देकर इको का ऑप्शन चेक करके दिखाता हूँ कि मैं किस इको की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये अभी एफएम मोड पे है, यहाँ पे ये ऑक्स मोड पे है, ये अभी रिकॉर्डिंग है, ठीक है। तो ये रिकॉर्डिंग का जो ऑप्शन है दोस्तों, तो ये तभी रिकॉर्डिंग होगा जब इसमें यूएसबी लगा हो और यहाँ पे Mic लगा हो, ठीक है, तभी ये रिकॉर्डिंग करेगा। तो रिकॉर्डिंग किस प्रकार से करते हैं उसका वीडियो मेरे चैनल पे ऑलरेडी बना हुआ है। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं कि ये रिकॉर्डिंग का जो ऑप्शन है किस प्रकार से यूज किया जाता है। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों वो आता है हमारा इको का। तो ये किस प्रकार से यूज इसको करते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों ये जो इको है, आप Mic जो होता है यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये वाला Mic या बोया का Mic ले लीजिए जिससे आप रिकॉर्ड करते हो, कुछ इस प्रकार का जो Mic होता है इको के साथ आप यूज कर सकते हो, ठीक है, विदाउट Mic का सर्किट, ठीक है। जैसे ये जो Mic का सर्किट होता है दोस्तों, इसके बिना आप जो है इस इको के ऑप्शन पे आप Mic यूज कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे सिंबल भी दिया गया है Mic और उसके ऊपर इको, ठीक है। तो इसको किस प्रकार से यूज करेंगे, तो जिस प्रकार से यहाँ पे रिकॉर्डिंग के लिए Mic में ही हम Mic को कनेक्ट करते हैं, उसी प्रकार से इस इको का जो ऑप्शन है दोस्तों उसी में हम Mic का जो सॉकेट होता है यहाँ पे कुछ इस प्रकार का जो Mic का सॉकेट होता है उसको हम कनेक्ट करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे आपको दिखाते हैं कि इसको किस प्रकार से यूज करना होता है। तो ये जो Mic का ऑप्शन है दोस्तों उसमें मैं ये जो Mic का सॉकेट है उसको मैं लगा दूंगा। उसके बाद इसमें जो है ऑडियो आउटपुट लेंगे, जो कि मैं एक एम्पलीफायर के साथ इसका कनेक्शन कर देता हूं। तो मैं यहाँ पे लगा दूंगा ताकि मैं किसी एम्पलीफायर के साथ इसको कनेक्ट कर सकूं। तो यहाँ पे मैंने एक कनेक्टर लगाया है और ये मेरे एम्पलीफायर का ये ऑक्स का पिन है, तो इसको मैंने लगा दिया है। तो यहाँ पे जो दोस्तों अभी ECHO Mode पे है, तो ये जो हमारा Mic का ये देख सकते हैं ऑप्शन, इस पे आपको जो है टच करने पे कुछ ऐसा फील होगा जैसे कि यहाँ पे माइक को आप टच कर रहे हो, ठीक है। मैं आपको एक बार और दिखाने की कोशिश करूंगा यहाँ पे, ठीक है। यही ऑप्शन है जो दोस्तों जिसपे आप माइक्रोफोन यूज कर सकते हो बिना किसी माइक सर्किट के, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे मैं आपको चेक करके दिखाते हैं कि किस प्रकार से हमारा काम करता है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे जो है ये बोया का जो माइक होता है मैं उसको यूज में लेने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं इसको लगा दूंगा यहाँ पे, और उसके बाद जो आपका ऑप्शन रहेगा दोस्तों वो कैमरा के ऊपर रहेगा, ठीक है। यहाँ पे ये जो कैमरा का जो ऑप्शन है दोस्तों इसके ऊपर आपको ऑन करके रखना है, तभी ये आपका काम करेगा, ठीक है। देख सकते हैं ये इसमें जो है माइक काम कर रहा है। तो चलिए मैं इसमें कुछ बोलता हूँ, हेलो हेलो, तो आप सुन सकते हैं, hello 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 check, hello hello. तो दोस्तों यहाँ पे आपको पता चल गया होगा कि ये जो इको का ऑप्शन है आखिर किस लिए होता है। यहाँ पे जो इको होता है ये आपका जो माइक होता है उसको यूज करने के लिए होता है। तो आप इस प्रकार से जो है माइक को यूज में ले सकते हो जिस प्रकार से मैंने आपको बताया है। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।